एक दिन की बात है, विठलनाज जी के साथ बेटे थे, तो बहुए साथ थी, एक दिन बैटे थे बार, तो एक चूड़ी पहनाने वाली आई, तो विठलनाज जी ने कहा, आओ, आओ, हमारी सब बधुओं को चूड़ियां पहना दो, अब वो गई भीतर, चूकि विठलनाज जी ने कहा, सारी बहुओं को चूड़ियां पहना दो, ये नहीं कहा कि मेरी साथ बहुओं को चूड़ियां पहना, ये कहा मेरी सब बहुओं को चूडियां पहना दो तो इधर राधा रानी ने सोचा कि यदि ये ठाकुर को पुत्र मानते हैं तो मैं तो पुत्र वधू हुई तो इस मौके का लाभ लेना चाहिए तो साथ बहुएं जब चूड़ी पहन लेती हैं तो आठ भी राधा रानी अपना हाथ आगे करती हैं अब जैसे हो मनिहारिन हाथ पकड़ती है राधा रानी का तो शितिल हो जाती इतना कोमल हाथ माखन के समान के जैसे ही पकड़ती है तो निशान बन जाते चूड़ी कैसे पहनाओं ये हाथ है किसके इतने कोमल इतने शीतल इतने कोमल तो ऐसे सुकोमल हाथों में मैं चूडियां कैसे पहनाओंगी वो वैसे ही स्टब दो के बैठ जाती है मूर्ति बंत हो गई विकुल बहुत देर तक ऐसी अवस्ता में ही रही जैसे तैसे करके उसने क्योंकि जब थोड़ी चूड़ी आगे करें तो निशान बन जाएं तो जैसे तैसे करके चूड़ी पहना दी और तुरंत उठके गई वहां से और बिठल नाग जी से कहने लगी कि मुझे चूड़ीयों के पैसे दे दीजी तो बिठल नाग जी ने साथ बहूँ को जो चूड़ीयां पैनाई थी उस अनुसार साथ के पैसे दी तो मनियारिन कहती है कि मैंने तो आठ को चूड़ीयां पैनाई है तुम साथ के पैसे कैसे देते हो अब बिठल नाग कहें बही मेरी तो साथ ही बहुए है तुने आठ किसको पहना दी तुझे गलती लग गई होगी ध्यान दे साथ है उसने कहा आप मुझसे पैसे वापिस ले लीजिएगा लेकिन ये सत्य है कि मैंने आपकी आठ बहुओं को चूडियां पहनाई लेकिन बिठल नाच जी इस बात को स्विकार करने के लिए राजी न पैसे मुझसे ले गई है खैर उन्होंने पैसे दे दिये उन्होंने सोचा दिक विवाद करने से क्या लाब दे दो गरीब है विचारी तो दे दिये पैसे रात्त्री में सपने में राधारानी आई और बिठल नाच जी से कहा आपने तो सब वदूओं को पहनाने को कहा था तो मैंने सोचा इस मौके का इस अवसर का फाइदा लेना चाहिए इसलिए मैं भी चूड़ी पहनने आ गई क्योंकि मैं भी तो तुम्हारी पुत्र वदू हूँ मैंने बहाना खोजा और मैंने भी चूड़ीयां पहनी है तो यदि तुम्हारी इस पुत्र वदू ने चूड़ी पहनी है तो तुम्हें दुख क्यों हो रहा है पैसे देने में तब जाकर बिठल नाग जी को ग्यात हुआ अनुभव हुआ कि अरे इतनी बड़ी बात हो गई कि स्वेम अब तक तो ठाकुर ही मुझे दर्शन देते थे मुझसे प्यार करते थे मेरे जीवन का ये परमसवभाग्य कि मुझे कृष्ण उपासक को राधारानी ने कृपा करके युगल उपासक बना दिया क्योंकि अब पुत्र वदू भी घर में आ गई तो पुत्र पुत्र वदू दोनों की उपासना फिर बिठल नाग जी ने कानम की एड़ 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